तो hey friend, welcome to Karmakar YouTube helpline channel. हमेशा की तरह आज भी मैं आप लोगों के लिए एक recharge application लाया हूं, जिस एप्लीकेशन को यूज़ करके recharge करके आप अच्छी खासी Commission जनरेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन का बारे में पहले नहीं बताया हूं, इसीलिए इस चैनल पर पहली बार है इस एप्लीकेशन का वीडियो, तो कृपया करके फुल वीडियो देखो और समझो कि भाई एप्लीकेशन कौन सी है, किस तरीके से वर्क करने से कितना ज़्यादा आपको बेनिफिट होने वाली है, कितना स्मूथली काम करती है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपने अभी तक Karmakar YouTube helpline चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा देना। तो दोस्तों, आज का जो एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड, एप्लीकेशन का नाम है APEX RECHARGE, जिस एप्लीकेशन का लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो recharge एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, जिस लिंक के ऊपर प्रेस, प्रेस करते रिडायरेक्ट करेगा आपको प्ले स्टोर पे, जहां से डाउनलोड करने के बाद जब भी आप इसको ओपन करते हैं तो आपका मोबाइल पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाएगा। इस तरीके के इंटरफेस दिखने के बाद इस पर आपको क्या करना पड़ेगा, पहले आईडी क्रिएट करना पड़ेगा। तो आईडी क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ से कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। आपको क्या करनी है, जहाँ पे आपको इस ऐप लिंक मिला है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे एक कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, जिसके साथ कॉन्टैक्ट करके आप अपना आईडी ले सकते हैं। इस पे सभी आईडी अवेलेबल है, retailer, distributor, super distributor, सभी आईडी अवेलेबल है। आप अपना हिसाब से आईडी ले सकते हैं। तो मेरा एक Retailer Id है, मैं इसको ओपन करता हूँ, लॉगिन करता हूँ एंड आगे का प्रोसेस आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाता हूँ। इसके अंदर फैसिलिटी क्या-क्या है, कि कितना परसेंट Commission है, कितना स्मूथली वर्किंग है, ये सब हम आपको दिखाने का कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, फाइनली मेरा जो Retailer Id है लॉगिन हो चुकी है। इसके अंदर देख सकते हैं इंटरफेस काफ़ी बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे काफ़ी सारे सर्विसेज दिख रहा है, कितना बढ़िया बढ़िया इसका ये थंबनेल चल रहा है, ऊपर कुछ इसका नोटिस भी चल रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सबसे नीचे यहाँ पर आपको जो recharge का स्टेटस होती है वो स्टेटस वगैरह यहाँ पर दिखा देती है। जैसे कितना रुपया आपका recharge सक्सेस हुआ, कितना Commission आपका बना, कितना रुपया पेंडिंग है, कितना रुपया फेल्ड है, ये सब नीचे की तरफ मिल जाती है। काफ़ी सारे एप्लीकेशन पे ऊपर की तरफ मिलते हैं, इस पे नीचे की तरफ मिलते हैं, इस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ती है। सर्विसेज के बारे में बात करते हैं तो प्रीपेड के ऊपर दबाकर आप मोबाइल recharge कर सकते हैं। जैसे प्रीपेड recharge, सिंपल से प्रीपेड के ऊपर दबानी है, एंटर द मोबाइल नंबर, जो भी मोबाइल नंबर आपको एंटर करनी है एंटर कर देनी है। जो भी recharge करना चाहते हैं उसका ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऑपरेटर आ जाती है, या फिर खुद से भी आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर क्या आ जाती है, तो इसका जो पैक होता है, तो यहाँ पे व्यू, व्यू प्लान के ऊपर दबाकर या फिर बेस्ट ऑफर के ऊपर दबाकर आप उसका पैक देख सकते हैं, कितना रुपया का आपने recharge कर रहे हैं, कितना का इस पर ऑफ़र है। ऑफ़र वगैरह देखकर आप सिलेक्ट करके एंटर द अमाउंट करके recharge कर सकते हैं, या फिर एंटर द अमाउंट करके चेक बैक भी कर सकते हैं। उसका recharge के ऊपर दबाकर recharge कर सकते हैं, इस पर आपको कोई भी प्रॉब्लम दिखने नहीं मिलेगी। और सेम सिस्टम है डीटीएच में भी, same system, select the operator, उसका कस्टमर आईडी डालो, पैक देखो और recharge कर लो। सेम सिस्टम काफ़ी बढ़िया है।
और सभी अनदर पोस्टपेड इलेक्ट्रिसिटी सभी स्पेस सिस्टम एक ही है। और ये सब जो सर्विसेज है, सर्विसेज को यूज करने का आपका बेनिफिट भी होती है, कितना रुपया Commission भी आपको मिलती है। इस पर कितना रुपया आपको Commission मिलता है, कितना परसेंट Commission मिलता है, वो Commission दिखाने से पहले इसका अंदर जो मनी लोड सिस्टम है ये हम आपको दिखा देते हैं पहले। तो मनी लोड लेने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ऐड मनी का एक बटन दिख रही है बिल्कुल नीचे कॉर्नर पर, जिसके ऊपर आपको प्रेस करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, अपना वॉलेट में यहाँ पर तो आपका कोड कितना बैलेंस है वो दिखा देगा और कितना रुपया लोड लेना चाहते हैं वो एंटर करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाने के लिए 500 एंटर करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं credit card, debit card, net banking, PP wallet and नीचे यूपीआई कलेक्ट। तो मैं सबको रिकमेंड करूँगा सभी ऐप्स में यूपीआई बटन यूज करने का कोशिश करो, क्योंकि सबसे सिंपल होता है और सबसे सेव होती है, मतलब कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है और आपका, आप तो ऑलरेडी यूपीआई यूज़ करते हो। सिलेक्ट द यूपीआई एंड इस पर चार्जेस भी नहीं लगता है। उसके बाद यहाँ पर दिख जाती है कि भाई आप पेटीएम का यूपीआई लगा है तो पेटीएम पे लेना चाहते हैं या फिर पेटीएम पे पैसा, यहाँ से पेटीएम से पैसा लोड लेना चाहते हैं या फिर आप अनदर यूपीआई को यूज़ करना चाहते हैं। तो अनदर यूपीआई यूज़ करनी चाहते हैं तो यहाँ पर क्या करनी है, यूपीआई के ऊपर सेलेक्ट करनी है एंड आपको जो भी यूपीआई आईडी से आप पेमेंट इस पर एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो वो आपको यूपीआई आईडी एंटर करके यहाँ पर पे के ऊपर प्रेस करनी है। पे के ऊपर प्रेस करते हैं जो यूपीआई आईडी यूज़ किए हैं उस पर नोट, उस पर उसका ऐप पे जाते ही आपका नोटिफिकेशन मिलेगा, आप वहाँ से पेमेंट करते ही यहाँ पे एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। या फिर आप पेटीएम को लॉगिन करके भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल आपको देखने मिल जाएगा। इस पर आपको कोई भी इशूज़ देखने नहीं मिलेगा। आशा करता हूँ तो आपको कुछ भी प्रॉब्लम भी नहीं होगा। तो हम इसको बैक करते हैं एंड आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। ये सब सर्विसेज के बारे में आपको ज़्यादा बताने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग ऑलरेडी समझदार हो। तो हम इस बार बात कर लेते हैं इसका जो Commission, Commission के बारे में हम बात कर लेते हैं। दोस्तों इसका जो Commission है, Commission ठीक ठाक मुझे लगा, बट ज़्यादा कम भी नहीं है, ज़्यादा बेसी भी नहीं है, ये मिडिल एक Commission है। तो आप इसको बहुत ही आसानी से यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे कि आपको पहले हम रिटेलर का बात कर लेते हैं। रिटेलर पे आपको यहाँ पर एयरटेल पे मिलेगा टू पॉइंट फाइव जीरो, जियो पे आपको two point eight zero, B S N L पे थ्री परसेंट और वी आई पे आपको टू पॉइंट सेवन जीरो और एयरटेल डी टी एच पे आपको टू पॉइंट फाइव जीरो और डिश टी वी पे टू पॉइंट सिक्स जीरो, सान पे two point five zero, Tata Sky पे टू पॉइंट फोर जीरो, वीडियोकॉन पे two point seven zero, all electricity bill पे two point zero point two zero and another bill payment पे जीरो पॉइंट टू जीरो।
उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर पे आपको मिल रही है।
एयरटेल पे टू पॉइंट सेवन एंड जियो पे three percent, B S N L पे three point two, I V I पे आपको टू पॉइंट नाइन उसके बाद एयरटेल डी टी एच पे 2.7, वीडियोकॉन पे 2.8, सन पे 2.7, टाटा स्काई पे 2.6, वीडियोकॉन पे 2.7 एंड बिल पेमेंट पे 0.40, अनदर बिल पेमेंट पे आपको 0.40। उसके बाद आ जाती है सुपर डिस्ट्रीब्यूटर का। सुपर डिस्ट्रीब्यूटर पे आपको यहाँ पे एयरटेल पे 2.80, जियो पर मिल जाती है 3.10, बी एस एन एल पे 3.30, वी आई पे 3%। उसके बाद एयरटेल डी टी एच पे 2.8, उसके बाद डिश टीवी पे 2.9, सन पे 2.8, टाटा स्काई पे 2.70, वीडियोकॉन पे 2.70 एंड बिल पेमेंट पे 0.50%। फ्रेंड्स Commission वगैरह सब कुछ ठीक ठाक लगा। रिपोर्ट सेक्शन पे जाकर इसका रिपोर्ट वगैरह सब कुछ आप चेक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके साथ साथ इसका कोई भी प्रॉब्लम होता है तो इसका कस्टमर सपोर्ट आपके लिए ऑल टाइम अवेलेबल है, जिस, जिसका कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम डाल चुका हूं, आप वहां से उसका नंबर कलेक्ट करके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल तो इस वीडियो के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।